मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने कहा कि गुलाबी नगरी जयपुर विश्व पटल पर रत्न आभूषणों के लिए विख्यात है। जेम्स ज्वेलरी बिजनेस राज्य की आर्थिक प्रगति में महत्वपूर्ण योगदान दे रहे हैं, साथ ही रोजगार सृजन का मुख्य साधन भी है। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार इस उद्योग को बढ़ावा देने तथा उद्यमियों के लिए व्यापार को सुगम बनाने के लिए निरंतर काम कर रही है। शर्मा शुक्रवार को JewelryAssociation द्वारा सीतापुरा स्थित जेईसीसी में आयोजित जस-2024 के उद्घाटन कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि जयपुर में बनाए गए आभूषण दुनिया भर में अपनी खूबसूरती और शिल्प कला के लिए पहचाने जाते हैं। इसी वजह से राज्य सरकार द्वारा एक जिला एक उत्पाद योजना के तहत जयपुर में रत्न एवं आभूषणों को चिन्हित किया गया है, जिसके तहत राज्य सरकार इस क्षेत्र को और अधिक विकसित बनाने के लिए कार्य करेगी। उन्होंने कहा कि वित्तीय वर्ष 2023-2024 में राजस्थान के कुल निर्यात व रत्न आभूषणों की हिस्सेदारी ग्यारह हजार एक सौ तिरासी करोड़ रुपए की रही। मुख्यमंत्री ने कहा कि यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में केंद्र सरकार ने सोने के आभूषणों की हॉलमार्किंग को अनिवार्य बनाया है। इससे आभूषण उद्योग और मजबूत हुआ है। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार के साथ मिलकर जेम्स एंड ज्वेलरी पार्क स्थापित किया जाएगा, जिससे एक लाख से अधिक रोजगार सृजित होंगे। उन्होंने कहा कि इस क्षेत्र में कारीगरों का प्रशिक्षण, नवीनतम तकनीक एवं शोध में निवेश को बढ़ावा देने की आवश्यकता है, जिससे यह उद्यम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर नई ऊंचाइयों को छू सकेगा। शर्मा ने कहा कि जयपुर के कारीगरों द्वारा बनाई गई जेम्स एंड ज्वेलरी को देश विदेशों में अपनी एक अलग पहचान मिलते हैं, क्योंकि जयपुर आभूषण उद्योग का हृदय है।
कहते हैं ना, हीरे की परख तो जौहरी ही जानता है, बाकी का तो उसको सबको वही लगता है। आप जो दे देंगे वो विश्वास बहुत बड़ा होता है। आपने जो कह दिया और आपने जो दे दिया, वो विश्वास इतना बड़ा होता है कि व्यक्ति उस विश्वास के भाव से चलता है। इसलिए मैं कहना चाहता हूं कि इसमें जितना विश्वास है और आप लोगों ने जो पीढ़ी दर पीढ़ी जो विश्वास चल रहा है, क्योंकि देखते हैं, सही कह रही थी कल्पना जी कि कोई ना कोई परिवार जो जुड़ता है वो एक परिवार आपसे नहीं जुड़ता है, एक पीढ़ी नहीं जुड़ती है। हम देखते हैं कि पीढ़ी दर पीढ़ी।